So my dear YouTube family, आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे, साथ में फाइनल बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी अच्छी तरह से तैयारी कर रहे होंगे। सो दोस्तों, आप लोग जानते हैं कि आप सभी का बोर्ड परीक्षा काफ़ी नज़दीक आ चुका है। ऐसे में आपको अच्छी तरह से तैयारी करना होगा, अच्छी तरह से मेहनत करना होगा, तभी जाके आपका जो रिजल्ट है काफ़ी बेहतर, काफ़ी अच्छा आएगा। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में देखेंगे 2013 के बोर्ड परीक्षा में पूछे गए भूगोल यानी कि geography के वस्तुनिष्ठ प्रश्न यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर, जो कि आपके एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। सो दोस्तों, आप लोग भी अच्छी तरह से तैयारी करके बेहतर से बेहतर मार्क्स लाना चाहते हैं। आप लोग भी चाहते हैं कि फाइनल बोर्ड परीक्षा में एक भी प्रश्न नहीं छूटे, आपका जो रिजल्ट हो काफ़ी बेहतर, काफ़ी अच्छा हो। तो वीडियो को स्किप मत करें, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहे, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाला, इसे लास्ट तक बने रहे। तो चलिए दोस्तों, बिना देर करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। जितने भी छात्र छात्रा इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहे, क्योंकि इस वीडियो में जितने भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण प्रश्न, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, 2013 की बोर्ड परीक्षा में पूछे गए प्रश्न है, तो आपके इस वर्ष एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है। एक एक प्रश्न को आप लोग अच्छी तरह से याद कर ले, रट ले प्रश्न को, क्योंकि इस बार आने का काफी चांस है। तो चलिए दोस्तों, एक एक करके सही प्रश्न को देखते हैं। आप लोग चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं। आप लोग अपना आंसर जरूर कॉमेंट करेगा। तो आपके स्क्रीन पे आपका पहला प्रश्न है, रावत भाटा परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में अवस्थित है? सो दोस्तों, आपसे बोर्ड परीक्षा में पूछ सकता है, रावत भाटा परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में अवस्थित है। नीचे चार ऑप्शन दिया, यानी दोस्तों चार स्टेट का नाम दिया है। इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर ऑप्शन गो, इसका राइट आंसर है राजस्थान में अवस्थित है। एक का राइट आंसर ऑप्शन गो इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते दोनों प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन एक रेशेदार फसल नहीं है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है, निम्नलिखित में कौन एक रेशेदार फसल नहीं है। इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर ऑप्शन ख, इसका राइट आंसर है कॉफी है, जो कि रेशेदार फसल नहीं है। दो का राइट आंसर ऑप्शन ख इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते तीन प्रश्न है, किस वर्ष विश्व की मानव जनसंख्या 6 अरब हुई? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है, किस वर्ष विश्व की मानव जनसंख्या 6 अरब हुई। इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर है ऑप्शन घ, इसका राइट आंसर 1999 ईस्वी में जो कि मानव जनसंख्या 6 अरब हुई। तो दोस्तों तीन का राइट आंसर ऑप्शन घ इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते चार प्रश्न है, निम्न में से कौन एक उत्तर पूर्वी भारत के दक्षिणतम राज्य है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है, निम्न में से कौन एक उत्तर पूर्वी भारत के दक्षिणतम राज्य है यानी कि स्टेट है। इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर है ऑप्शन ख, इसका राइट आंसर है त्रिपुरा। तो दोस्तों चार का राइट आंसर ऑप्शन ख इसका करेक्ट आंसर है।
सो दोस्तों अभी तक इस वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दे ताकि और भी छात्र छात्राएं जुड़ सके, वो भी तैयारी करके बेहतर से बेहतर मार्क्स प्राप्त कर सके। इससे पहले का वीडियो आप लोग नहीं देखे तो आपके सामने आई बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप लोग जरूर देख लीजिए। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देखते पांच नंबर प्रश्न है, कालाहारी मरुस्थल में कौन सी जनजाति निवास करती है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है कालाहारी मरुस्थल में कौन सी जनजाति निवास करती है। इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर है ऑप्शन को, इसका राइट आंसर है बुशमैन है जो कि निवास करती है। पांच का राइट आंसर ऑप्शन को इसका करेक्ट आंसर है। इस वीडियो में एक एक प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट, काफी महत्वपूर्ण है क्योंकि 2013 में पूछे गए प्रश्न और इस बार आने का चांस है, तो आप लोग याद कर लीजिए। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते छह नंबर प्रश्न है, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या है। इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर ऑप्शन ख, इसका राइट आंसर है 2007 से 2012। तो दोस्तों आपको याद है ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या है, तो 2007 से 2012 है। छह का राइट आंसर ऑप्शन ख इसका करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखिए सात नंबर प्रश्न है, बांसद्वीप सिंचाई प्रणाली प्रसिद्ध है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है बांसद्वीप सिंचाई प्रणाली प्रसिद्ध है किसके लिए प्रसिद्ध है। इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर ऑप्शन गो, इसका राइट आंसर मेघालय में प्रसिद्ध है। यस, तो बांसद्वीप सिंचाई प्रणाली प्रसिद्ध है तो मेघालय में प्रसिद्ध है। तो सात का राइट आंसर ऑप्शन गो इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते जो आठ नंबर प्रश्न है, नव निश्चयवाद के प्रवर्तक कौन है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है नव निश्चयवाद के प्रवर्तक कौन है। इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर ऑप्शन को इसका राइट आंसर है टेलर। तो दोस्तों आठ का राइट आंसर ऑप्शन को इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते नौ नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक राज्य गोंडवाना कोयला के लिए प्रसिद्ध है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है निम्नलिखित में से कौन स्टेट गोंडवाना कोयला के लिए प्रसिद्ध है। इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर ऑप्शन घ इसका राइट आंसर है झारखंड है जो कि प्रसिद्ध है। तो नौ का राइट आंसर ऑप्शन घ इसका करेक्ट आंसर है। सो दोस्तों अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक अवश्य कर दे, इस वीडियो को शेयर कर दे ताकि और भी छात्र छात्राएं जुड़ सके, वो भी तैयारी कर सके। और आप लोग चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं दसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सबसे महत्वपूर्ण जूट उत्पादक क्षेत्र है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है निम्न में से कौन सबसे महत्वपूर्ण जूट उत्पादक क्षेत्र है। इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर है ऑप्शन गो इसका राइट आंसर गंगा डेल्टा। तो दोस्तों आपको याद रखना निम्न में से कौन सबसे महत्वपूर्ण यानी कि सबसे इंपॉर्टेंट जूट उत्पादक क्षेत्र है, तो गंगा डेल्टा है जो कि जूट उत्पादक क्षेत्र है। तो दस का राइट आंसर ऑप्शन गो इसका राइट आंसर है। तो दोस्तों आपको बता दें इस वीडियो में क्लास 12th geography यानी कि भूगोल के कुल 10 प्रश्न ऑब्जेक्टिव थे। तो पहले से आपको कितने प्रश्न याद थे सही से नीचे कमेंट करिए। वीडियो आपको कैसा लगा ये भी नीचे कमेंट करिए। उम्मीद करती यह वीडियो आपको अच्छा लगा और पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दी, साथ ही इस वीडियो को शेयर कर दी ताकि और भी स्टूडेंट जुड़ सके। और आप लोग चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर ली ताकि इस तरह की वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। सो दोस्तों आप सभी को पता हुआ कि इससे पहले जो एग्जाम होता था तो उसमें जो कि ऑब्जेक्टिव उतना नहीं पूछा जाता था, ठीक है, 10 से 12 ऑब्जेक्टिव पूछे जाते थे। लेकिन आप सभी को पता होगा कि 2018 से ये नियम लगा है जो कि अब ऑब्जेक्टिव 50% रहता है, ठीक है। तो ये जो प्रश्न सब आप देख रहे हैं यह 2013 का, यानी कि कुल इसमें तेरह दस ही प्रश्न थे। तो इसी 10 प्रश्न में से आपको कितने प्रश्न याद थे सही जरूर कमेंट करें। सो आप लोग ये भी कमेंट करें कि आपको कौन से सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो चाहिए ताकि उसके ऊपर भी वीडियो मिल सके। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।